अस्सलामुअलैकुम। आज हम इंस्टेंट Rabdi बनाएंगे। ये Rabdi बस 10 से 12 मिनट में बनकर रेडी हो जाएगी। काफ़ी बार हम desserts मंगाते हैं, जैसे malpua है, gulab jamun है, या घर पर बनाते हैं या ऑर्डर करते हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें Rabdi के बगैर हमें अधूरी लगती है। जलेबी भी Rabdi के साथ बहुत अच्छी लगती है और कभी-कभी ऐसे ही सिर्फ Rabdi खाने का भी मज़ा आता है। अगर आपके घर पे गेस्ट आ गए हैं और आपके पास इतना टाइम नहीं है कोई डिज़र्ट बनाने का, तो 10 मिनट में ये Rabdi बना लें। इसमें बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें किचन में मौजूद मिलेगी इंशाल्लाह।
Cooking with Benazir, सिर्फ जायका नहीं, जज्बात भी।
हमने एक बड़े से वोक को गर्म करने के लिए रख दिया है। हमने थोड़ा बड़ा यूज़ किया है, डीप यूज़ किया है, क्योंकि हम दूध को बॉईल करेंगे तो बड़ा पैन यूज़ करने से बाहर निकलकर दूध के गिरने का डर नहीं होता, तो इसीलिए थोड़ा सा अच्छा बड़ा वाला पैन यूज़ करें। थोड़ा घी हमने एक ब्रश पे ले लिया है, इस तरह से घी से ग्रीस करेंगे। इससे एक तो घी का अच्छा फ्लेवर आ जाएगा Rabdi में, और दूसरा हमारा दूध जो है इस पे चिपकेगा नहीं, वरना कभी-कभी दूध नीचे लग जाता है और जल जाता है, फिर उसकी स्मेल अच्छी नहीं लगती। हम इसमें दूध डाल देंगे। यहाँ हमने 1 लीटर दूध यूज़ किया है। फुल फैट मिल्क यूज़ करें, इससे रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं Rabdi में। दूध को पॉट में डालने के बाद हम इसमें आधा कप मिल्क पाउडर मिलाएंगे। हम इंस्टेंट Rabdi बना रहे हैं जो बस 10 ही मिनट में बन जाती है, तो इसे गाढ़ा करने के लिए मिल्क पाउडर से बहुत ही हेल्प मिलती है। इसका टेस्ट भी बेहतर होता है, ये क्रीमी बनती है और साथ में जल्दी भी बनती है। ऐसे Rabdi को बनने में 1 घंटे से ज़्यादा लगता है, लेकिन इस तरह से बहुत ही जल्दी बनती है। तो फ्लेम को हमने ऑन नहीं किया है, मिल्क पाउडर पहले डाल दिया है। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है या आप नहीं डालना चाहते तो मिल्क पाउडर को स्किप कर दें, इसे पहले डिज़ोल्व होने देंगे। फ्लेम को ऑन करके हमने हाई कर दिया है। हाई फ्लेम पर दूध को बॉईल करेंगे, इस तरह से बीच-बीच में चलाते रहेंगे। दूध बॉईल होता है तब तक कुछ तैयारियां करते हैं, लेकिन इसका भी ध्यान रखना है, इसे भूल नहीं जाना हमें। हमने 4 ब्रेड की स्लाइसेस ली हैं। ये छोटी वाली ब्रेड की स्लाइसेस है, वाइट ब्रेड यूज़ करना है हमें। साइड्स को हम कट कर लेंगे। आप अगर इससे बड़ी वाली ब्रेड यूज़ कर रहे हैं तो बस 2 स्लाइस करें। ब्रेड को हमें इस तरह रफली तोड़ लेना है और मिक्सर ग्राइंडर के जार में डालकर इनका पाउडर बना लेना है। हमने ब्रेड को कट करके मिक्सर में ग्राइंड किया। इतनी देर में दूध भी अच्छा सा पक गया है। 3 से 4 मिनट हो गए हैं दूध को भी बॉईल होते। बस इसमें हम ब्रेड डाल देंगे जो हमने रेडी किए हैं। ब्रेड डालने से Rabdi का टेस्ट बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। इनफैक्ट किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने ये इंस्टेंट Rabdi बनाई है ब्रेड डालकर। इसे हम 2 से 3 मिनट पकने देंगे। फ्लेम को हमने मीडियम टू हाई रखा है। हमने हाई फ्लेम करके 2 से 3 मिनट पकाया।
ये बिल्कुल परफेक्ट है। Rabdi जब ठंडी होती है तो बहुत गाढ़ी हो जाती है, तो इस चीज़ का हमें यहाँ पर ख्याल रखना है कि इसे बस दो से तीन मिनट ही पकाना है ब्रेड डालने के बाद, मीडियम टू हाई फ्लेम पर। ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ गई है। हम अब शक्कर मिलाएंगे। हमने यहाँ पर छः टेबलस्पून शक्कर ली है। मिल्क पाउडर में भी शुगर होती है, तो अगर आप मिल्क पाउडर नहीं ऐड कर रहे हैं तो आप आठ टेबलस्पून शक्कर यूज़ करें, यानी आधा कप। और ब्रेड की स्लाइसेस चार के बदले पाँच यूज़ करें तो आपकी भी Rabdi बहुत अच्छी बनकर तैयार हो जाएगी। हम इसमें से तकरीबन चार टेबलस्पून डाल देंगे और दो टेबलस्पून बचा कर रखेंगे। Rabdi में एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है, जैसे हमने आपसे कहा, इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बहुत गाढ़ा ये पॉइंट पर नहीं करना है, क्योंकि ये ठंडी होने के बाद डबल गाढ़ी होती है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि आपको फ्लेम को कभी ऑफ करना है। शक्कर हमने डाल दिया, फ्लेम को थोड़ी देर के लिए लो किया है। दो टेबलस्पून के आसपास बादाम और पिस्ते डाल देंगे जो हमने ड्राई करके कट करके रखे। दो टेबलस्पून के आसपास काजू भी जिनके हमने पीसेस किए हैं। थोड़े बादाम पिस्ते हमने अलग भी रखे हैं गार्निशिंग के लिए। ये हाफ टी स्पून इलायची का पाउडर है। आप तीन से चार इलायचियों को लेकर कूट कर इसमें डाल सकते हैं अगर पाउडर अवेलेबल नहीं है। हम इसमें केवड़ा एसेंस डालेंगे जो Rabdi की जान होती है। बस तीन से चार बूंद हमने डाल दिया, इससे ज़्यादा नहीं। वैसे अगर अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें थोड़ी केसर भिगा कर डाल सकते हैं या फिर रोज़ का एसेंस भी डाल सकते हैं, वो भी दो से तीन बूंद। फ्लेम को लो करके इसे हम एक साइड पर रखेंगे जब तक दूसरी तैयारी करेंगे। एक छोटे पैन को हमने गर्म करने के लिए रखा है, उसमें जो बची हुई दो टेबलस्पून शक्कर है हम डाल देंगे। हम आपको ये एक सीक्रेट टिप बता रहे हैं जिससे आपकी Rabdi बहुत ही फ्लेवरफुल बनेगी। एक तो इसका कलर परफेक्ट आएगा, इसके कलर से ऐसे लगेगा कि जैसे आपने Rabdi को एक से दो घंटे तक पकाया है, और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। बस कुछ चीज़ों का आपको ख्याल रखना है इसे बनाने के टाइम। फ्लेम को हमने लो रखा है, हम शक्कर को मेल्ट होने देंगे। थोड़ी थोड़ी मेल्ट नहीं होगी तब तक चलाएंगे नहीं। थोड़ी थोड़ी शक्कर मेल्ट हो रही है, ये पॉइंट पर हमें इसे चलाना है। फ्लेम को हमें थ्रू आउट बिल्कुल लो रखना है। यहाँ जो चीज़ का हमें ख्याल रखना है वो इसके कलर का और इसके पकाने के टाइमिंग्स का। शक्कर को सबसे पहले हमें मेल्ट होने देना है। इस तरह थोड़ा थोड़ा चलाते रहेंगे ताकि सब तरफ से अच्छा सा इवन कलर आए। शक्कर मेल्ट हो गई है और थोड़ा थोड़ा इसका कलर चेंज हो गया है। बस जब हमें लगे कि इस तरह थोड़ा थोड़ा कलर चेंज हो गया है, यही पॉइंट पर हमें फ्लेम को बंद करना है और बंद फ्लेम में ही इसे दस सेकंड चलाना है ताकि इसका कलर थोड़ा और बेटर हो जाए। बस इतना बेटर। इसे ज़्यादा पकाकर डार्क ना कर दें, अगर डार्क हो गया तो इसे ऐड ना करें Rabdi में, वरना Rabdi कड़वी हो सकती है। तो बस यही चीज़ का ख्याल रखना है। डाल देंगे।
लो फ्लेम पर Rabdi पक रही थी, Rabdi पर हमने पोर कर दिया है ये। इसे इस तरह चलाएंगे, आप देखेंगे कि कुछ ही देर में बहुत ही प्यारा कलर आ जाएगा इसका, टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। बस जो चीज़ का हमने कहा है उसका आपको ख्याल रखना है कि जैसे ही हल्की गोल्डन शुगर हो जाए कैरेमलाइज होके, फ्लेम को बंद करना है और बंद फ्लेम में ही इसे पकाना है। माशाल्लाह प्यारा सा कलर आ गया है। अगर इस तरह थोड़ी थोड़ी शुगर नज़र आती है तो टेंशन लेने की बात नहीं है, बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे आधी से एक मिनट पकाने से वो पीसेस भी मेल्ट हो जाएंगे। तो बस वो पीसेस मेल्ट हो इतनी देर हमें पकाना है। हमारी इंस्टेंट मलाईदार Rabdi रेडी हो चुकी है। तो अगली बार जब आपके घर में गेस्ट आएँ या आप gulab jamun, जलेबी, malpua इस तरह की चीज़ें खाना चाहते हैं तो साथ में ये Rabdi को ज़रूर ऐड करें। इसकी फाइनल कंसिस्टेंसी देख लीजिए। आप देख रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं है जैसे Rabdi होती है, क्योंकि ये ठंडी होकर वैसी ही हो जाएगी जैसे Rabdi होती है। इसी पॉइंट पर हमें फ्लेम को बंद करना है ख्याल से। तो Rabdi हमारी ठंडी हो चुकी है, हमने इसे फ्रिज में नहीं रखा है, सर्विंग डिश में डालकर फ्रिज में रखेंगे, दो घंटे तक ठंडा करेंगे और फिर इसे खाएंगे। तो आप देख सकते हैं किस तरह ये थोड़ी ही देर में ठंडी होकर गाढ़ी हो गई है। ये गाढ़ी होकर बिल्कुल परफेक्ट Rabdi की कंसिस्टेंसी पर आ गई है। तो आप भी कुछ स्टेप्स फॉलो करके आसानी से एक लीटर दूध में एक किलो मलाईदार Rabdi इंस्टेंट बनाकर तैयार कर सकते हैं बस दस ही मिनट में।